भग्ती को पांच कांड में बाटा गया है. पहला है कर्म कांड, दूसरा है उपासना कांड, दीसरा है जोग कांड, चौथा है ग्यान कांड, और पांचमा है आत्म ग्यान कांड. एक बात मैं पहले कह देना चाहता हूँ मेरे बातों पर आप लोग विश्वास नहीं करेंगे विश्वास बहुत ख़तरनाक है विचार करने की आवज सकता है शाहिव कबीर कहते हैं करऊं विचार ते सब दुख जाई मनुष के अंदर केवल एक बिचार आजाए तो सारे दुखों की निब्रीती हो सकती है आज तो लोग विश्वास पर चल रहे हैं कोई गुरू जी ने विश्वास की बात कह दी अभी आप देख रहे हैं बागेश्वर धाम में विश्वास की बाते चल रही है विश्वास की बात कह दिया उसी पर लोग मारा मारी आपाधापी करने में लगे हैं नहीं विश्वास नहीं विचार की बात चाहिए अंद सर्दह नहीं संका की बात चाहिए अनुमान नहीं अनुभव की बात चाहिए और मानना नहीं जानने की बात चाहिए और हमारा बिद्वान लिखा I keep six honest serving men They taught me all I know मैं कुछ नहीं जानता हूँ और अपने पास छो कर्तब पढ़ायन इमांदार बेक्ति को रखता हूँ जो कुछ भी मैंने सीखा है इन्होंने ही सीखाया है और इनके नाम है Their names are What, Why, Who, When, Where and How इनके नाम है क्या, कौन, कहा, क्यों, कब और कैसे ये मानव के अंदर ये संका अगर हो जाए तो जीवन की गारी गंतब पर पहुँच जाए लेकिन आज लोग अंध सर्धा में सारे लोग हो में सर्धा नहीं अंध सर्धा मैंने कहा कर्म कांट जीने के लिए कर्म की आवसकता है अगर जीना है अगर भोजन मिलना है, बस्त्र मिलना है घर में रहना है बिचावन पर सोना है, गारी पर चर्णा है तो इसके लिए तो कर्म की आवसकता है आप बिजनेस करें, खेती करें, नोकरी करें सिनेमा में रहें, सरकस में रहें, किर्केट में रहें पसू पालन करें, जीने के लिए सद्गुरु कभीर, रात रात भर ताना बाना चला कर कपरा भूनते थे मुहम्मद साहिब बकरी चडाते थे इसा मसी भेरी चडाते थे भगवान किरिष्न गाय चडाते थे विशुकर्मा जी लकरी लोहा का काम करते थे रैदास जी जूता टांकते थे और सुपच भगत उसूप डगरा बिनते थे जीने के लिए कर्म की आवसकता है सुख के लिए कर्म की आवसकता है लेकिन सांथी के लिए कर्म की कोई आवसकता है कर्म से सांथी नहीं मिलती देखते हैं आप बहुत लोग धान कमाकर पचपच सो भिगा जमीन बहुत बड़ा पांच महल दस महल दीस महल का मकान बनाते हैं बेटा सब को नोकरी दरवाजे पर इसकारपियो बोलोरो फरचूनर सफारी गारी लगी है लेकिन जब उसे आत्मा में सांथी नहीं मिलती है तो सारे धन के रहने के बाद भी वो भिक्ती पौईजन खाके रेल में कटके आग लगाके फांसी लगाके मर जाका क्यों? सुख तो है लेकिन सांथी के अभाब में वो बिक्ती अपना प्रांग गमा देता है सबसे बरी महत्ता हमारे जीवन में सांथी की है आज पूरे दुनिया के हिंदू, मुसल्मान सीख, इसाई, पारिसी, यहूदी, औरत, मर्द सब के सब करम कांड में भीरे यह गंगा, जमुना, क्रिसना, कावेरी, गुदावरी, तरावती, नर्मदा नदी में नहा लेना कोई ग्यान कांड नहीं है यह करम कांड है नहाने से मनुस को कोई ग्यान हुआ नहीं वो मुँ से गाली पढ़ता है नहाने के बाद जर्दा किमाम खाता है, बीरी सिग्रेट पीता है चाय पीता है, जूट बोलता है, दलाली खाता है रमान महाभारत गीता पढ़ लेना करम कांड है पढ़ने वाले भी दूद में पानी मिलाते हैं आटा में चोकर मिलाते हैं गी में डलडा मिलाते हैं सरत सतनरायन बर्थ कथा या सीरी मद भागबत कथा कह लेना ये करम कांड है पूरा दुनिया बहुत सारे कविरपंथी भी करम कांड में लगे हैं करम से हमारे जीवन में सांती कभी नहीं आ सकती है सांती के लिए तो आत्म ज्यान की आवा सकता है पूरा सब लोग लगे हैं करम कांड में करम के साथ साखा होते हैं यजन यजन अध्यन अध्यापन दान पतिग्रह मेथोंद यग करना यग कराना दक्षिना लेना दक्षिना देना बिद्या पढ़ना बिद्या पढ़ना और बच्चा पैदा करना ये साथो करम कांड बंदों साहब कबीर बीजक से कहते हैं सार सवद से बांचियों मानों इतवारा हो आदी पुरुस एक भृक्ष है निरंजन वाके डाड़ाओ तिर्देवा साखा भै पल्लब भै संसारा हो ब्रम्हा बेद सही कियो सिव जोग पसारा हो विशनु माया उतपति कियो ये उरले बेवारा हो तीन लोक दस हों दिसा जम रोकिन द्वारा हो कीर भै सवजियरा लिये बीश का चारा हो जोती सरूपी हाकिमा जिन अमल पसारा हो कर्म के बंसी लाएके पकरो जग सारा हो ये कर्म की बंसी सारे लोग उसी बंसी में फस रहे ये कर्म तीन गून है तीन रजोगून तमोगून सतोगून काम प्रोत लोब इंगला इंगला सुकमना और गंगा जमुना सरसत ये तीन गून का घेरा है जीव के ऊपर इसलिए तो कवीर बंथ में तीन बंदगी हो रही है और सारे पंथ में एक बार नमस्कार, नमस्ते, डंड़ाओत, परनाम, सलाम, वालेकूम, जै हिंद, जै भारत, हरियोम, गूद मूर्निंग, गूद इविनिंग, गूद नाइट लेकिन कवीर बंथ में जो तीन बार बंदगी हो रही है इसका में कारण है कि हम तीन गून के रस्ता से बधे हुए है यही तीन गून है जीव के ऊपर, काम का गून, जो काम ब्रह्मा का दिया हुआ है लोब बिसुन का है और क्रोध संकर का है यही तीन है यही काम करोध लोग का जो हम लोग के ऊपर छाप परा है इसी के फेर में हम करम कांड बरम्हा जी का लाया हुआ करम कांड है सुना आपने कहा करम के बंसी लाए के पकरो जग सारव काल ने सद्गुरु कवीर सहल से चाइलेंज किया कि कवीर कितने जीव को आप निकाल सकोगे कितने को पार कर सकोगे मैं ऐसा दुकनदारी चलाऊंगा मैं ऐसा दुकान खोलूंगा कि सारे जीव हमारे दुकनदारी में चले आएंगे चाइलेंज किया और कहा पाप पुन्य के करव पसारा जे बाजे से जीव हमारा पाप पुन्य हमरे से होई लेखा हमार लिहे नहीं कोई और काल उस दिन था आज नहीं है सो बात नहीं है वही काल ये मन के रूप में है इतनी धुकंदारी चलाई जा रही है सारे लोग उसी में जाजा करके फस रहे है किसी को बेटा चाहिए किसी को बेटी चाहिए किसी को पोता चाहिए किसी को नाती चाहिए किसी को नोकरी चाहिए किसी को जमीन चाहिए किसी को मकान चाहिए ये लोब की दुकंदारी काल ने कैसा दुकंदारी खोला लोब का दुकंदारी खोला है काम का दुकंदारी खोला है और कुरोध का दुकंदारी खोला है और इसी काल के दुकंदारी में सारे लोग पस रहे बंदूओं कैसे बचना है कैसे बचेंगे हम जब मला मचली मारने वाला जब बंसी गिराता है पानी में उस बंसी में चाली गांत के गिराता है लोब के लंपट मचली जिब्या के लंपट मचली स्वाद के लंपट मचली जाके उस बंसी को पकरती है चाली के लोब में अग्जों बंसी को पकरती है तो बंसी में ओजन हुआ उपर में ये लकरी मान के रखता है जब मचली बंसी को पकर लिया तो लकरी अप डाउन करने लगता है वो भूज गया मचली मारने वाला जो मचली फस गई है सिंगनल मिल रहा है ऐसा जटका मारा मचली के गलफारा में वो फस गया बंसी अबेचाली मचली मारी गई लोह में मचली मारी गई यही लोह में हम लोग फस रहे हैं और साहिब कबीर कहते हैं और मुर्गा पोसने वाला मुर्गा का बच्चा जब देता है तलाब में पोस पाल करता है खूँब अज जब 2-4-5 कीलो के मुर्गा हो गया उस समय उसका ब्रह्मा का रूप रहता है सिरिष्टी कर दिया मुर्गा के बीच में पालन करता है नाना परकार के चोक और चुन्नी बिटामिन देदे करके मुर्गा को पालन करता है और हंत में जब दस पांच किलो के मुर्गा हो गया ब्रम्हा का रूप पकर के सिरिष्टी किया बिस्नु का रूप पकर के पालन किया और अंत में संकर का रूप पकर के और सारे मुर्गा का संगार करें मचली पालने वाले भी वही करते हैं यही तीन गुन में साहब कबीर कहते हैं रक्षक कला दिखाई के वो मुर्गा वला मुर्गा को रक्षा कला दिखाता है सेवा का भाव दर्साता है मुर्गा के पड़ती लेकिन अंत में क्या होता है सारे मुर्गा का खात्मा वो कर देता है संकर के गुन में आया और सारे मुर्गा को जब्भा करा दिया वही हाल मचली वाले का है पहले तो मच्छली का जीरा तलाब में देता है एजे ब्रह्मा उसका फालन करता है एजे बिस्नू और अंत में जब 10-5 किलो के मच्ली हो गई तो महजाल गिरा के अब सारे मच्छली को खतम कर देता है एजे संकर तीनों कून में मच्छली गई और तीनों गुन में मुरदा चला गया, मर गया, यही तीन गुन में पूरे सिरिष्टी के लोग लगे हैं, काम में, लोब में और पुरोध में, बंधूओं, मताओं, बहनों, यह तीन गुन छूटेगा तो नहीं, हटेगा तो नहीं, इसको कम किया जा सकता है, मन है माइनस की ओर जाने वाला, और इस सरीर को अगर मन के साथ हम पलस कराते हैं, जोडते हैं, तो इस मन तन को कहा ले जाएगा, माइनस में, इसका हड़ी तोरवा देगा इमन इसको जेल में बंद करवा देगा इसको फांसी पर लटकवा देगा and minus minus is equal to plus मन जो घाटा की और जाने वाला है साहभ कवीर कहते है चोर भरो से साहू के बस तू लेट चुड़ाए पहिले साहू को बांध लो इमन रुपी चोरवा जो भी योजना बनाता है उस सरीर रुपी साहू के बदवलत साहभ कवीर कहते हैं पहिले साहू को बांध लो पहिले सरीरे परकवजा कर दो कि चोरवा या पे बद जाए तो इमन रुपी चोड़ जाएगा जब सरीर जाएगा नहीं तो मनुरुपी चोड़ जाए लगा तो कहने का भाब कि सारे लोग करम कांड में लगे हैं गीत गाना कोई ग्यान कांड नहीं बहूत गीत गाने वाले को मैं देखा है बीरी पीते हुए बहूत गीत गाने वाले को मैं देखा सिखर खाते हुए, पराग खाते हुए तो गीत गाने से मात्र ग्यान नहीं होगा नाल तबला बजा लेना, ओर्गेन बजा लेना कोई ग्यान नहीं है, यह करम कांड है बजाने वाले गाजा पीते हैं, दारू पी लेते हैं तो ग्यान कांड नहीं है, करम कांड है। सब लोग किसी देवी देवता का पूजा कर लेना ग्यान कांड नहीं है। पूजा करने के बाद लोग मचली खा लेते हैं, मांस खा लेते हैं। तो ग्यान नहीं है, वहां करम कांड है। सब लोग करम कांड में लगे हैं कर्म के साथ साखा मैंने बताया कर्म कांड परिनाम होगा कर्म से मुक्ती नहीं होती है कर्म से सुख सांती नहीं मिलती है कर्म का परिनाम होता है कर्म का परिनाम क्या होगा किसी फसु पक्षी जाती में मादा होगी फूल पसू या पक्षी या कीरा मकोरा मादा होगी फूल और नर होगा फल उस मादा जाती के गर्व में इस जीव को जो कर्म कांड किया है कर्म का परिनाम भुगतने के लिए उस मादा जाती के गर्व में इस जीव को जाना परेगा अब वहां से सरीर लेके दुनिया में आना परेगा और अपने कर्म का परिनाम इसी दुनिया में रहके भोगना परेगा कल्यान होने वाला ले कर्म से कल्यान होने वाला नहीं है ये ब्रमा का मार्ग है सब लोग कर्म कांड में लगे हुए और कर्म कांड करके मुक्ति वीचा आते और दूसरा है उपासना कांड उपासना है विशनू का मार्ग सारे लोग उपासना में लगे हुए है ध्यान ढरते हैं फास्टिंग करते हैं भोजन छोड़ देते हैं उपासना करते हैं उपासना के साथ साखा है सोर्ज, सीव, सक्ति, गनपथी, विशनू, राम और कृष्ण यह उपासना के साथ साखा है इनका भी लोग उपासना करते हैं, ध्यान पकरते हैं भोजन छोड़ते हैं पानी छोड़ते हैं उपासना करते हैं यहां भी स्वार्थ चिपी है यहां भी कुछ मांगना है भगवान से सारे लोग मांगने के साहब कबीर कहते हैं चा गई चिंता गई मनुवा बेपरवा जा को कुछ न चाहिए सो है साहन सा एक भीक मांगने वाला भीक मंगा जिसका पूरा बदन नंगा है डार में एक फटा पुराना कपरा पहना है नाखून इसका हाथ का बढ़ा है पैर का नाखून बढ़ा है मोचदारी केस अभधर रूप से भड़ा है इसने धूलकन से भड़ा हुआ है बेचारे का पैर नंगा है पैर में कोई चपल जुत्ता नहीं पेट इसका भूक से पेट में सट गया है मंदिर के बाहर बैठ कर एक पैसा मांग रहा है ये बाबू एक पैसा दे दे मैं कई एक रोज का भूका हूँ और दूसरा भिकमंगा मंदिर के अंदर में जाके बैठा है अंदर वाले भिकमंगे के सरीर पर दो लाक का जेवर है दा सो बीस अजार का कपरा है वो अंदर बैठा है और ये भिकमंगा बाहर बैठा है बाहर के भिकमंगे का पेट खाली है ये पेट भरने के लिए मांग रहा है अंदर के भिकमंगे का पेट तो भर चुका है अब ये पेटी भरने के लिए मांग रहा है साहिव कबीर कहते है कभीर सब जग निरधना धन बंता नहीं कोई धन बंता है सोईजना जो राम नाम धन होई साहिव कभीर ने पूरे जगत्र को निरधन साथित कर दिया पूरा दुनिया निरधन है केवल मांगने के चकर में इस सब लगा हुआ है जहां जहां जा रहा है वहां केवल मांगने की बाद एक भ्यक्ती था एक आदमी उसके पास दो इस्तिरी थी दो पत्नी थी अब दोनों पत्नी में बराबर जगरा लराई चलता था बेचारा तंग आ गया दोनों पत्नी के चाल से वो तंग आ गया सोचा अब मैं घड़ पर नहीं रहूँगा एक मित्र से जाके उसने कहा मित्र कुछ रूपया मुझको दो किराया के लिए कि मैं कलकत्ता पंजाब चला जाओं अब मैं नहीं रहूँगा कहा क्यों कहा दीन रात कला होता है दोनों पत्नी लर रही है दीन रात कहा तो यह तो कोई अस्थाई समाधान हुआ नहीं ऐसा करो गाओं के बगल में कुछ जमीन खरीद गे और एक मकान बना दो एक पत्नी को यहां रख दो और दूसरे पत्नी को गाओं में रहने दो जहां पुराना घर है वहां अन्या घर बनाओ वहां एक पत्नी को छुलक दो दोनों में दूरी बन जाएगा मुलाका तो होगी नहीं जगरा लडाई बन दो जाएगा ऐसा ही किया बेचारा गाओं के बगल में थोरा सा जमीन खरीद कर घर बना दिया और उसमें छोटकी पत्नी को रख दिया और बरी पत्नी पुराने घर में रहने लगी गाओं के औरस सब अपने चाल से बाज नहीं आई कुछ जाके छोटकी को भी पढ़ाती थी और कुछ महिला जाके बढ़की को भी पढ़ाती पढ़ने के करम में या तो बढ़की जाती थी छोटकी के हाँ अनहीं तो छोटकी ये चली आती थी बढ़की के हाँ घर तो अलग हुआ लेकिन लड़ाई बंद नहीं हुआ अब बेचारा सोचा अब मैं क्या करूँ अब तो घर भी अलग बना के देख लिया कहा मेत्र अब क्या करना है तो मेत्र ने कुछ पैसा दिया बेचारा टिकट कटाया और पंजाब चला गया पंजाब गया बारह वरस तक पंजाब में रह गया पाया नहीं इसी तरह माग महिना कल उतरा है परसो माग महिना उतर रहा था अब फागुन का आगमन हो रहा था बारह बरस बीतने के बाद इनकी बरी पतनी पती के हाँ चीठी लिख रही है पती देब आपके चरण कमलों में मेरे तरफ से सादर परनाम आपके चरण की किरपा है तो मैं बिल्कुल सकुसल रहा करती हूँ न भोजन का दुख है न बस्तर का दुख है न कोई स्रिंगार के समान का दुख है वो आपके चरण की किरपा है लेकिन दो बातों का दुख मेरे जीवन में अवस्य है उपहला दुख है जब मैं दीन में सारा काम करने के बाद भोजन करने के लिए बैठती हूँ तो पती देवा आपका याद आता है मैं अभी भोजन कर रही हूँ और मेरे पती कल कारखाना से काम करके अभी भूखे प्यासे आये होंगे तो मेरे पती को अभी भोजन बना के कौन दिया होगा और दूसरा दुख रातरी में सब काम करने के बाद भोजन के पस्चाथ जब मैं बिछावन पर सोने के लिए जाती हूँ तो आपका याद आता है मैं अभी सो रही हूँ मेरे पती कल कारखाना से काम करके ठके मादे आये होंगे अभी मेरे पती का सेवा कौन किया होगा ये दो दुख बड़ा सता रहा है पती देब मेरे बातों से अगर दुख न हो तो होली का समय आ रहा है दो चार दिन के लिए आओ दर्सन दे दो और पुना पंजाब वापस हो जाना चिठी लिख के और लेटर बक्स में गिरा रही थी गाओं के कोई महिला देख लिया और इसके सौतिन को जाके कह लिया तुम्हारी सौतिन चिठी लिखी है ऐसा नहो की होली का दीन है सारा समान उसी के हाँ आ जाए तुम भी चिठी लिखो कल होके छोटकी चिठी लिख रही है छोटकी कैसे लिख रहे है क्या जी बारा बरस से पंजाब में घूम रहे हो होटल में मुरगा भात खाते हो सिनेमा होल में जाते हो मूह में पान चवाते हो रोड पर गुल छर्रा खू बुलाते कुछ याद है बारा बरस से हमारी जिन्दगी कैसे कट रही है याद रख लेना आगे होली का दीन आ रहा है उसमें आपको निश्चित रूप से आना है और मैं चीठी के अंदर एक सूची भेज रही हूँ मेरे लिए सारी, पेटी, कोट, बलाओ, नतिया, बाली, लोकेट, पाइल, एना, कंगी, टिकली, सेनूर, स्नो, पाउडर सारे स्रिंगार के समान का नाम लिखती है अंत में लिख रही है याद रख लेना इस सूची का सच्ची परतिली भी मेरे पास रहेगा जिस दिन समान लेके आओगे मैं अपने सूची से मिलाओंगी एक भी समान अगर कम्मी आया एक भी समान अगर डुपलिकेट आया तो एक भी जारू धरती पर नहीं गिरेगा चिठी लिख के गिरा दिया लेटर बक्स में चिठी गया पंजाब इसके पती के हाथ में डाकिया जाके चिठी दिया बेचारा परहा उसको तो दीने में तरेगन दिखाई देने लगा चिठी पर कर डड़ के मारे डेरा से रुप्या लिया गया और दुकंदार को चिठी देखाया का ठीक से पर लीजिये नीचे क्या लिखा है उस पर ध्यान दीजिये ऐसा न हो कि ऐसा समान न कहीं दे दिया आप कि सारा जारू हम्रा पीठे पर लगे जाना सोच विचार के समान दीजिये दुकंदार एटू जेट समान अच्छा अच्छा दे दिया एक भी कम नहीं दिया पूरा दे दिया पोली थीन में बंद करके समान दिया आया डेरा पर उसको अटैची में रखा टिकट कटाया गारी में बैठ गया जहां घर था जहां वहां जाके उतरा एस्टेशन से दुचार किलो मीटर की दूरी पर इसका घर था बारा बजे दीन में इस्टेशन पर उतरा उस समय कोई रिक्सा टम टम या कोई गारी नहीं थी इस्टेशन पर बैचारा दोनों हाथ में अटैची लिया और पाउँ पैदल चल दिया फागुन के महीने में कुछ गर्मी आ जाती है पसीना पसीना वजन था दोनों अटैची में पसीना पसीना हो गया जब गाउं के निकट पहुँच रहा था एक महिला गाउं के इसे आते देख लिया इसके बड़ी पत्नी को जाके कह दिया देखो जी तुम्हारे पती पंजाब से चले आ रहे है बढ़की तो समर्पित है पती के साथ वो दौरते हुए गई और पती को पैर छुके परनाम किया और दोनों हां से अटैची ले लिया आगे आगे पती देव और पीछे पीछे वो आई गई अपने घर पर और इमंदार कितनी है अटैची दरवाजे पर रख दिया घर में नहीं ले गई सबसे पहले पती के लिए एक बीछावन किया पती देव बैठ गए ठाली में जल लाई पती देव का दोनों चरन पकार दिया पोच दिया और पंखा लेके बैठ गई और पती से कुछ हाल-चाल पूछने लगी इतना ही में गाउं के कोई महिला इसो को देख लिया और इसके छोटकी पतनी को जाके कह लिया देखो जी दोनों अटैची है तुम्हारे सौतिन के दरवाजे पर ऐसा नहों कि दोनों अटैची पार हो जाए जल्दी जाओ छोटकी आ गई और दूर से कहती है क्या जी आ गए तो इक कहा कि हाँ आ गए जरा सूची निकालो मैं भी सूची लेके आ रही हूं सूची निकाला उँ भी सूची लेके आई समान को मिलाया A to Z समान दोनों अटैची में फिर से समान को सजा लिया और दोनों अटैची उठा के चल दिया जब छोटकी पतनी दोनों अटैची उठा के चल दिया तो बढ़की बेचारी खाली हाथ अपने आंगन की ओर चल दिया जब बढ़की अपने आंगन की ओर चली तो पती देव उसके पीछे पीछे चल दिया गाओं की महिला सब उस जगह खरी थी कहती है क्या जी बारह बरस पर पंजाब से आये हो और दो पत्नी आपके पास है और दो अटैची आपने लाया तो वाजिब क्या था? एक अटैची चोटकी को देना एक अटैची बारकी को देना लेकिन इस होली के समय में आपने दोनों अटैची चोटकी को दे दिया और बढरकी के साथ खाली हांत जा रहे हैं पती ने जबाब दिया उस अउरत से का सुनो यह जो हमारी छोटकी पत्नी है इसको हमारे समान से प्रेम है तो समान लेके यह जा रही है और यह जो हमारी बर्की पत्नी है इसको हमारे जान से प्रेम है इसलिए जान इसके साथ जाना है किसको क्या मिला? समान बरा है की पती बरा है? पती किसको मिला बर्गी को और समान किसको मिला ये उपासना करने बाले लोग जीवन भर समान की भगती करते हैं बेटा बेटी की भगती करते हैं गाय भैस की भगती करते हैं नोकरी चाकरी की भगती करते हैं जमीन मकान की भगती करते हैं बेमारी हिमारी की भगती करते हैं यही भगती है क्या यही कल्यान का मार्ग है क्या जीवन भर उपासना करके और यही भावतिक बस्तू पाने के ये साहिब कबीर कहते हैं सपने सोया मानवा इस सारा दुनिया सपना देख रहा है क्या जब आदमी सपना में सोया रहता है तो उँ देखता है कि हम हाथी पर चरे भारत के परधान मंत्री हम हो गए मुख मंत्री हो गए 500 बिगधा जमीन हमको हो गया आख खुलने के बाद रहता है क्या आख खुलने के बाद वो जमीन वो मकान वो प़द वो परधिस्ठा वो नोकरी रहती है क्या आख खुला सपना को या हम सपना में देखते हैं कि मैं दरीद्र हो गया मुझे को डाकू ने मार दिया मुझे को सांप ने काट लिया मुझे को बाग ने खा गया या मुझे को भूत ने मार दिया मर गय क्या निंद खुलने के बाल आप मरे होते हैं क्या आपको सांप काट लिया होता है क्या आपको बाग खा गया होता है क्या आपको डकाइत मार दिया होता है क्या आँख खुली सपना खता है उसी तरह से आँख मूंदे कहते हैं साहब संतो जागत निंद न कीजिए सब लोग जो सपना देख रहे हैं बेटा बेटी नाती पोता जमीन मकान और नोकरी चाकरी का यह सपना है आँख मून देंगे और सारा सपना आपका खतम वहाँ आँख खोलेंगे तो सपना खतम और यहाँ आँख मून दे तो सारा सपना आपका खतम है बेटी चुट जाएगी दमाद चुट जाएगा चुट जाएंगे और जितना भी बल बैभब है सरीर तक आपका चुट जाएगा तो क्या देख रहे हैं क्या भगती चल रही है क्या पूजा आपका चल रहा है किस लिए आपका पूजा हो रहा है किस के लिए आपका पूजा चल रहा है किस देवी देवता का पूजा में आप लगे हैं कौन देने वाला है यही उपासना में सारे लोग लगे हुए हैं कुछ पाने के चक्कर उपासना के भी साथ साखा है अंतिम परिनाम उपासना से मुक्ति होने वाली नहीं है सांति मिलने वाली नहीं है उपासना कांतिम परिनाम होगा कि आपके दिल में इक्छा है कि एक पोता चाहिए आपके दिल में इक्छा है कि मेरे बेटा को नोकरी चाहिए आपके दिल में इक्छा है कि मेरा बेटा बहुत बड़ा सेथ बन जाना चाहिए इक्छा होगा फूल और समाधान होगा फल हो सकता है कि आपको पोता की प्राप्ती हो जाए हो सकता है कि आपके बेटा को नोकरी मिल जाए हो सकता है आपका बेटा भी ये फस डिवीजन से पास कर जाए लेकिन कल्यान और मुक्ती और सुक्सान्ती हो लेगा उपासना का यही अंतिम परिनाम होगा इक्छा होगी फूल और समाधान होगा फल यह भीसुनू का मार्ग है इसी मार्ग में सारे लोग लगे गोस्वामी तुलसीदाजी रामचरित्र मानस में लीखते हैं इंद्रिये द्वार जरोग खानाना तहां तहां सुर्वे ठेकरी ठाना आबत देखी विशय बयारी हठ बस देही कपाट उगारी इंद्रि सुर्हनन ज्ञान सुहाई विशय भोग पर प्रीती सदाई तब सुप्रभंजन उरगिरह जाई तब ही दीप विज्ञान बुझाई ग्रंतिन चुटी मिटासो प्रकासा बुद्धे बिकल भई बिसे बतासा कि सरीर में जितना इंद्रियानी है उस पर देवता लोग थाना बनाके बैठे हैं इनकी पहरा चल रही है इनका सासन चल ला है आख पर महादेव का बास है कान पर निरंजन का बास है नाक पर अध्या का बास है जिभ्या पर विसुनू का बास है और तवचा पर ब्रह्मा का बास है आख साधु संतों के सरूप को साधवी के सरूप को देखना नहीं चाहती है आख, सिनेमा, सरकस, थिएटर, नोटंकी, विदेशिया सुन्दर सुन्दर इस्तरी का रूप निहार न चाहती है कान पर निरंजन का बास है कान संतों के सब्द को सुनना नहीं चाहता है कान ग्यान की बात को, भग्ती की बात को, मुक्ती की बात को, सुकसांती की बात को कान सुनना नहीं चाहता है कान को चाहिए गजल, फिल्मी, कवाली, भोजपूरी सुनना चाहता है नाक संतों के चरन रज को सुखना नहीं चाहता है नाक को चाहिए इत्र फुलेल, चमेली, बेली, जुही, बुलाब जिब्या, साग, सबजी, काजू, किस्मिस, बेदाम, मुनक्का, छोहारा खाना नहीं चाहता है इसको चाहिए तारी, दारू, मांस, मचली, मुर्दा, कबुत्तर, पान, बीरी, सिक्रेट, सुपारी, जर्दा, किमाम, सिकर, बराग, चाहे और त्वचा को चाहिए बिसाय का आनन ये पांचो अपना अपना स्वाद चाहता है ये ही पांचो की पूजा तो दुनिया के लोग कर रहे है महादेव की पूजा करते है अभी हम लोग बैठे हैं सत्संग में हमारी द्रिष्टी है आपके तरप और आपकी द्रिष्टी है मेरे तरप लेकिन अभी एक रुपिया ही बीच से निकल जाए तो आपके और हमारी द्रिष्टी कहां जाएगी या कहां ले जाएगा सत्संग में रहने देगा अभी हम और आप बैठे हैं सत्संग में और कोई ऐसा आवाज अगल बगल में हो जाए तो कान कहां ले जाएगा अभी हम और आप बैठे हैं सत्संग में और कोई सुन्दर गंध, सुगंध आ जाए बीच में, लोग कहेंगे कहां से ही सुगंध आया, सब की द्रिष्टी जाएगी उधर, और हम और आप बैठे हैं सत्संग में, और कहीं बनिया भोजन का स्वाद आ गया, तो जिव्या भागेगी उधर, और हम और आप सत्संग में बैठे हैं, और कोई सुन्दर महिला भीच से निकल जाए, तो द्रिष्टी कहां जाएगी, वहाँ, ये पाँच, ये पाँचों, इसी पाँचों का भाजन, दुनिया के लोग करने में लगे हैं, और साहब कवीर कहते हैं संतो, घर में जगडा भारी, रात दिवस मिली उठी उठी लागे, पाँच ढोटा एक नारी, न्यारो न्यारो भोजन चाहे, पाँचों अधिक सवादी, कोई काहू के हटा न माने, आप अहूँ आप मुरादी, दुर मति केर दोहागिन मेटे, धोड़ाई चांप चपेरे, कहें कवीर सोई जन मेरा, जो घर की रागी निवेरा कहा है, हम लोग रार के पूजा में लगे हैं, इन सारे देवी देवताओं का पूजा हम लोग करते हैं, दुनिया के लोग कहता है कि कवीरपन थी, तो किसी को मानने के लिए तयार नहीं, हम लोग किसको नहीं मानते हैं, क्या गोबर को मान ले, मिटी को मान ले, पानी को मान ले, धर्ती को मान ले, आस्मान को मान ले कि यही भगवान है, यही मानना है, इसका नाम मानना है क्या, हम मानेंगे नहीं हम किसी के बात को नहीं मानेंगे हम गुरू के बातों को भी नहीं मानेंगे हम गुरू के बात को जानेंगे बहुत सारे गुरू लोग भी गलत मार्क बताते हैं तो हम मान कैसे लेंगे गुरू के बिचार को हम मान कैसे लेंगे हम गुरू के बिचार को जानेंगे बंदो मताओं बहनो मानने वाले को साहद कभीर ने कहा है गुरू पसू ये मनुस नहीं है पसू है गुरू ने जो कुछ कह दिया उसको मान लिया है जाना नहीं जानिये मैंने कहा सारे लोग उपासना कांड में लगे है और छोड़ देते हैं उपासना के चलते भोजन करना पानी पीना बंद कर देते हैं भोजन छोड़ने से पानी पीने से जीव का कल्यान हो जाएगा मुक्ती हो जाएगी सतलोक हो जाएगा बैकुंट हो जाएगा स्वार्ग में चले जाएंगे क्या इस सब काल के बताया हुआ मार्ग है सद्गुरु कबीर का बताया हुआ मार्गे नहीं सब लोग काल के मार्ग पर चल लए है बताय हुए मार्ग पर कोई करम कांड में है तो कोई उपासना कांड में लगे बहुत सारे लोग जोग कांड में है महादिव जी का मार्ग है जोग मार्ग जोग मार्ग में लगे हैं जोग के साथ साखा हैं ले जोग लंबिका जोग तारक जोग और संख जोग अनुमांसिक जोग हट जोग और राद जोग पूरे दुनिया के लोग जोग मार्ग में लगे हैं कोई प्रान को बर्मान पर चड़ा रहा है कोई नेती धोती करके आथ साफ कर रहा है कोई सूल सयन कर रहा है काटा पर सो रहा है कोई अगहन पूस में जार के दीन में जल सयन कर रहा है कोई जेट के गर्मी में पंचागनी कर रहा है कोई भादों में अरन्य निवास कर रहा है कोई मौनी बवा बना है कोई थरेशरी बवा बना है कोई निरजली है, कोई दिगंबरी है कोई खाकी है, कोई नीरा हारी है कोई दूधा हारी है कोई पत्र पुस्पा हारी इसे मुक्ती होती है क्या इसे जीवन में सुक्सान्ती आती है क्या इसे मुक्ष होता है क्या इसे सतलोक होता है क्या जोग करने से जोग मार्ग गलत नहीं साहिब कबीर ने भी जोग मार का चर्चा किया है इस साहिब कबीर का जोग मार किया है मैंने एक भजन में पढ़ा था भजन कोई गार है तो उसमें सुना जोगाब कोई जोगिया जोग जती जोगाब कोई जोगिया जोग जती जैसे सोन रा सोन के जोगावे जैसे सोन रा सोन के जोगावे हटाए नबाराए ये को रती जोगावे कोई जोगिया जोग जती जैसे बाराई पान जोगावे सारा ये नगाला ये ये को पती जोगावे कोई जोगिया जोग जती जती हैं और प्रानायाम करते हैं बीरी पीते हैं और किर्टन गाते हैं मौनी वावा बने हैं अशिखर पराग खाते हैं कहां अपने को जोगा रहे हैं आप अपने को तो आप बीरी पीते हैं खाईनी खाते हैं शिखर खाते हैं गाजा पीते हैं तारी दारू पीते हैं बासना में फसाते हैं आप अपने को बच कहां रहे हैं अब पूरे देह में कोई राक लगा ले पूरे देह में राक लगा ले तो जोग हो गया क्या प्रहन को बर्मान पर चरहा ले तो इसे मुक्ति हो जाएगी क्या केसदारी जटा बरहा ले तो इसे मुक्ति हो जाएगी क्या लंबा चनन खड़ी खीच ले जिसे भैंसी देखे त यह सब बाहरी बात है अपने को जोगाने का मतलब है सारे बुरे कर्मों से अपने को जोगाई ये ये जोग मार गए लेकिन महादेब जी ने जोग मार कैसा बताया आज सारे लोग जोग किरिया में लगे हैं परान को बर्मान बर चरहा देते हैं आत को निकाल कर साप कर लेते हैं कोई कहते हैं खराम पेन के गंगा पार कर जाते हैं एक आदमी का बेटा घर से निकला और ओबारा बरस पर वापस आया तो पिता जी ने पूछा बेका बाराव बरस में क्या कमाया कहा पिता जी मैंने जो कमाया सो कोई नहीं कमाया कहा क्या कमाया मैं खराम पेन के भरी हुई गंगा पार कर जाओंगा का तो ठीक है और हमको नौका पर पार करने में पांच गो रुपईया लगेगा यही तक कमा के आए हो पांच गो रुपईया तू ऐसे दंगा पार कर जाओगे हमको पांच गो रुपईया लगेगा नौका पर क्या कमा के चले आए बाहर से इस सारा लोग जो किडिया में लगा है साहब कबीर कहते हैं कह सद्गुरु कबीर बिना कोई कहा नसब ठीकाने का कोई लीला चौविस आउतारन का कोई कहता तिर्थ कराने का कोई देवल कोई देह देहरा कोई कहता भगती कराने का कोई कहता कुछ न करना रसना राम रटाने का कह सद्गुरु कबीर बिना कोई कहा नसब ठीकाने कोई चौविस आउतार की पूजा बता दिया इन भगवानों का पूजा करो तुम्हारी मुक्ती हो जाएगी भगवान का दस मुख अवतार बताया है और चौदा उप अवतार बताया है दस भगवान कैबिनेट अस्तर के हैं और चौदा भगवान इस्टेट अस्तर के है जो दस भगवान का मुख अवतार हुआ वे पहला उतार मतस्य उतार है मचली रूप में भगवान मचली रूप में आए और संखा सुराक्षस को बद किया और बेद को परकास किया दूसरे भगवान कचुआ रूप में आए जो नरका सुर को बद किया और समुंद्र मन्थन के द्वारा चौदर रत्म निकाला तीसरे भगवान बराह रूप में यानि सूगर रूप में आए हिरनाक्ष रक्षस को बद किया और बिस्टा में छीपी हुई धर्ती को बाहर निकाला चौथे भगवान नरसिंग रूप में आए जो प्रहलाद को रक्षा किया हिरनकस्पू का कलेजा फार दिया पाँच में भगवान बावन रूप में आए जो राजा वली से छल किया और तीन डेक जमीन के नाम पर एक लाथ में पताल को भेज दिया छट्थे भगवान पर सुराम रूप में आए जो यह कईस बार धर्थी को निचहत्रिय किया अंत में पिता के आदेश से माता का गर्दन कात लिया साथ में भगवान राम रूप में आए जो सेत बांध रामेस्वर बांध कर पार उतर कर पूरे रावन के खंदान को मार के गिराया आठ में भगवान किरिस्ण रूप में आए जो सोलह सहस्तर गोपी और आठ पटरानी के साथ भोग बिलास करते हुए आप बरहमचारी माना गया नौ में भगवान बौध रूप में आए जो रक्तवीज दैत को मार के गिराया और जाती पाती का भेद भावदूर किया और दस में भगवान आये नहीं आने वाले हैं लिखा है उत्तर परदेश में मुरादाबाद एक टाउन है उसके बगल में संभल एक गाउं है वहां कुमारी ब्रहमनी के कोक से कलंकी अवतार लेगा जो कल युग में कलिंजर राक्षास को मार के गिलाए इन अवतार बाद की पूजा ये भोली भाली जनता से करवाया गया साहब कबीर कहते हैं दस अवतारी स्वरी माया करता कह जिन पूजा कहें कबीर सुनो हो संतो उप जाए खपईसो दूजा माया की पूजा माया ने जो खेल किया माया ने जो तांडब किया उसकी पूजा आज ये मानव कर रहा है मुक्ती पाने के लिए सुक्सांती पाने के और चौदा उप अवतार है उसने पहला अवतार मनु जी का है जो जगत की विवस्था करने के लिए हुआ दुसरा आउतार नारग जी का है जो भगती मार्ग दिखलाने के लिए हुआ तीसरा आउतार विसुनू संतोसी का है जो विवेक करने के लिए हुआ चौथा आउतार हंसन कादिक का है जो सदा पांच बरस के बाल्यावस्था में रहने के लिए हुआ पांचमा उतार विस्व मोहनी है जो तेतों से अमरित लेने के लिए चीर सागर में हुआ छठा उतार कपिल जी का है जो देवहुती और करदम रिशी के मेल से हुआ और सांग सात्र बनाया सात्मा उतार बेदव्यास का है जिनोंने बेद को भीभगत करके अठार पुरान बनाया आठमा उतार दाता तरे का है जिनोंने चोविस गुरु करके संसार को अपदेश दिया जब तक हिर्दय में सांती न मिले निरंतर गुरू की खोज करनी चाहिए नौमा उतार राजा प्रिथू का है जिन्होंने प्रिथवी को गव बना के दुहा और औस धी निकाला दसमा उतार है गिरीब का है जो मदुकेटब दैद को मार के गिराया एक आरमा उतार नराजी का है जो धर्म भरजा से तब करने के लिए हुआ बरहमा उतार सनकादी का है जो भीचार करने के लिए हुआ तेरहमा उतार धनवंतरी का है जो रोगनास करने के लिए हुआ चोदहमा उतार यग मैं इंद्र की कन्या से यग करने के लिए हुआ ये सारे दुनिया के हिंदू समाज इसी चोविसो माया ने जो तांडव किया उसी तांडव की पूजा इसी चोविस उतार की पूजा करने में सारे लोग कोई लीला चोवी सौतारन का कोई कहता तिर्थ कोई तिर्थ में गए मुक्ति पाने के लिए कोई कहता तिर्थ कराने का कोई देवल कोई फीपल पूजा कोई कहता भगती कराने का कोई कहता कुछ न करना रसना राम रत कहा कुछ नहीं के बल राम के नाम का जाप करो तुम्हारी मुक्ती हो जाएगी कोई फीर बने फकीर बने कोई किया मुरीद निशाने का कोई तीस रोजा निमाज गुजारे लहूत मलकूत मुकामे का कोई यहाजा फकीकत हिकमत को कोई कहा सब्द फर्माने का कहा सद्गुरु कवीर दिना कोई कहा न सब्द ठीकाने का कोई अमर ओलिया फीर पैगंबर गोश कुतुब कहवाने का कोई मलंग कोई बने कलंदर भेश किया सब खाने का खूद खुदा के मरम न जाने पाए न नाम निशाने का कहा सद्गुरु कबीर बिना कोई कहा नसब्द ठीकाने का कोई अरपन कोई तरपन पूजा संध्या पाठ कराने का कोई गोबर सीला माटी पत्थर प्रतिमा धातु बनाने का कोई धूप दीप ले आरति साजे घंटा संख बजाने का कह सद्गुरु कभीर बिना कोई कहा नसब ठीकाने का कोई पीर बने फगीर नहीं कोई नेती धोती आत पकारे उल्टा पवन चड़ाने का कोई खट चक्र को भेदे तिरकुटी में ध्यान लगाने का कोई अजपा कोई अनहद जिल मिल सब्द वहां नहीं जाने का कह सद्गुरु कभीर बिना कोई कहा नसब ठीकाने का कोई साथ सुरत, कोई साथ कमल कोई साथ सुन्य तक जाने का कोई ररंकार, उहंकार, निरंजन सुहं सक्ति जमाने का कोई छर, कोई अच्छर, कोई नियच्छर सुख मन में ध्यान लगाने का कह सद्गुरु कवीर बिना कोई कहा न सब्द ठीकाने का बाल में की रामायन भाखा राम लखान आउतारे का सूर्दा सुक सागर उपजा करता नंद कुमारे का कोई काली कोई दुरगा पूजा भैंसा भेर कटाने का कह सद्गुरु कवीर बिना कोई कहा न सब्द ठीकाने का जब दिल बैठा संतोस तक्त पर मिट गया आप अपाने का आप मेट के आप हुआ तो रहा न कुछ कहाने का यहां वहां मैतें और न दुजा केवल सब्द ठाहराने का मजहब की बात कवीर बखाने हट गया मत संसारे का कह सद्गुरु कवीर बिना कोई कहा न सब्द ठीकाने का किसने कहा कल्यान की बात किसने कहा ठीकाने की बात किसने कहा मुक्ती की बात किसने कहा सुकसांती की बात सब लोगों ने बात कही है लेकिन सब से उपर हिंदी के परकांट बिद्वान डाक्टर हजारी परसाथ दुईवेदी जी ने लिखा हाथी के पाऊं में सब के पाऊं जैसे हाथी सरत पर जा रहा है और हाथी के पैर का पद चिन उग गया उस पर दुनिया के किसी भी जानवर का अगर पैर रखा जाए तो हाथी के पैर से बाहर वो नहीं हो सके इस तरह से कवीर के बानी से कवीर के ग्यान से बाहर इस दुनिया के अंदर किसी का ग्यान ले किसी का विचार नहीं है बंदूओं आज लोग जोग कांड में लगे हैं कुछ तो करम कांड में लगे हैं कुछ तो उपासना कांड में लगे हैं करम कांड ब्रम्हा का मार्ग है उपासना कांड बिस्नू का मार्ग है और जोग कांड महादिव जी का मार्ग सब लोग जल चरहने के लिए जाते हैं बोला ववा के बैनाद धां जोग करते हैं जोग से मुक्ती नहीं होगी जोग से सुक्सांती नहीं होगी जोग से मुक्च नहीं होगा जोग का अंतिम परिनाम होगा और इस जीव को परिनाम भोगना परेगा जोग का परिनाम क्या होगा समाधी होगा फूल और सिद्धी होगी फल समाधी में जाईए कुछ तंतर मंतर सीख लीजिए मदारी लोग भी देखिए खेला देखा के अपने बाल बच्चा को पाल लेता है उस तरह से आप भी कुछ तंतर मंतर जोग सिध्धी कीजिए और कहीं जाके जार पूर गोजा बाइद बला काम कीजिए और पैसा कमाईए और उसे बाल बच्चे को पोसिये पालिये मुक्ती और सुक्सांती नहीं है इसे कल्यान नहीं लेगा चाउथा है ग्यान मार्ग सारे रिसी महरसी ने ग्यान मार्ग लोगों को दिया है ग्यान मार्ग क्या है मांस नहीं खाना मचली नहीं खाना तारी दारू नहीं पीना गाजा भांग नहीं पीना प्राई इस्तरी गमन नहीं करना दूद में पानी नहीं मिलाना आटा में चोकर नहीं मिलाना घी में डलडा नहीं मिलाना किसी को गाली नहीं देना यह सब ग्यान मार्ग ग्यान मार्ग से आपने चला है तो ग्यान मार्ग से मुक्ति होगी सारे रिशी का मार्ग है ग्यान मार्ग तुलसी दाजी ने भी कोई मांस मचली खाने के लिए नहीं कहा सूर्दाजी भी नहीं कहा नानक जी ने भी नहीं कहा रविदास जी ने नहीं कहा सुपच भगत जी ने नहीं कहा सब का है ग्यान मार्ग लेकिन ग्यान मार्ग से तो चलते हैं लेकिन एक इस्वर की कलपना तो करते हैं कहीं न कहीं मेरा मालिक बैठा है कहीं न कहीं मेरा फरवर्दिगार बैठा है उसके फेर में तो आप पड़े हैं ग्यान से चलते जरूर हैं लेकिन कहाई न कहाई आप फेर में पड़े हैं उससे भी हमारी मुक्ती होने वाली नहीं है ग्यान मार्ग से भी हमारी मुक्ती नहीं होगी मेरा कल्यान नहीं होगा ये गर्भ और असमसान आने और जाने की जो बिवस्ता है वो हमको नहीं चोले साहब कबीर का एक भजन है डगरिया भूल गई केहीं बिधी घर को जाओ डगरिया भूल गई कैसे जाओगे अपने घर डगर तो भूला गया डगर तो छूट गया पंथ चलत के ते दिन भीते ढूड़ यने कन भाओ पंथा चलाता के ते दिन भीते ढूड़ यने कन भाओ नाना करम करत मनहारे जे उम्रिक जल को धाओ डगरिया भूल गई केहीं भी धी घर को जाओ डगरिया भूल गई डगर क्या है हमारा अपने घर जाने का वो डगर भूला गया यही पकरा गया करम का मार्ग पकराया उपासना का मार्ग पकरा दिया गुरू लोगों ने जोग का मार्ग कहा पंथ चलत के ते दिन भीते गर्भ और असमसान यह दोनों जगा सरीर पकरते और छोडते सरीर पकरते और छोडते जुग बीत गया लेकिन मैं जहां से आया आज तक हमारी वापसी नहीं हुई यही गर्ब असमसान के चक्कर में हमार तक लगे रहा है सरीर बार बार पकरना बिभिन जोनी का सरीर पकरना और सरीर छोड़ देना सरीर पकरना और सरीर छोड़ देना यही मेरा डगर मना रहा है का पंत चलत के ते दिन बीते ये रास्ता चलते चलते गर भर असमसान का रास्ता तै करते करते जुग बीत गया ढूड अनेकन भाव और मैं भी रास्ता खोजते रह गया रम अनंदी बने की कविरपंथी बने की आर्समाज में जाएं की अनंद मार्ग में जाएं की गात्री परिवार में जाएं की बाल जुगे स्वर में जाएं की सत्पाल जी में जाएं कि सदा फल देव जी में जाएं कि बाबा जय गुर देव में जाएं आज तक मनुष रास्ता खोज रहा है सद्गुरु कवीर कहते पंथ चलत केते दिन बीते धूड अनेकन भाव नाना करम करत मन हारे नाना परकार के कर्म कुकर्म और सुकर्म तीनों करते करते अंत में यह मन हार गया है अंत में रो रहा है मरने के समय आंक से आंसु गिर रही सारा कुछ करने के बाद नाना करम करत मन हारे उदाहरन देते हैं साहिव कवीर आज हम लोग मैट्रिक में पढ़े थे इस उदाहरन को मैट्रिक में परहाई हुआ मरिक त्रिसना जिसे मरीचिका भी कहते हैं जब जेट के महीने में सारे नदी नाला उवा तलाव सुख जाते हैं पानी कहीं नहीं है जेट की दुपहरी 12 बजे दीन प्यास से बिचलित होकर वो मिर्गा जब जंगल से निकलता है तो मिर्गा की दिरिस्टी जेट के दुपहरी पर चमकते हुए रेता बालू पर परता है जेट की दुपहरी में वो बालू रेता चक्मक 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 करने लगता है उच चमकते हुए बालू पर, जब मिर्गा की दिरिष्टी पड़ती है, तो मिर्गा सोचता है, साइद वहाँ पानी है, जाओं अपने परान को बचाओं, मिर्गा दौर के वहाँ जाता है, वहाँ गया तो क्या मिला? बालू. वहाँ कोई पानी नहीं मिर्गा वहाँ जाकर पास्चा ताप करता है अब मैं क्या करूँ फिर मिर्गा अपने द्रिष्टी को आगे बढ़ाता है आगे के चमकते हुए बालू पर जब मिर्गा की द्रिष्टी जाती है मिर्गा वहाँ दोर के जाता है वहाँ पानी दिखाई दे रहा है वहाँ जाके अपने परान को बचाऊं मिर्गा दौर के वहाँ गया वहाँ भी केवल बालू है मिर्गा गया और वहाँ अपने परान को तज देता है वैसे ही दुनिया के लोग नाना प्रकार के तिर्थ हस्थानों में भगवान को खोजते खोजते दौर लगाते लगाते मिर्गा के तरह दौरते दौरते दिखभर्मित होकर अंत में अपने प्रान अपना सरीर छोड़ देते हैं जैसे मिर्गा बालू के चक मकाहट को पानी समझतक कर दौरते दौरते अपना प्रान अंत में तज दिया वैसे मानव भी भगवान देवी दौरगा के पाने के फेर में दौरते दौरते पूजते पूजते अंत में अपना देह छोड़ देता है रोते रोते मर जाते है शाहब कभीर कहते है अरे बेद पड़ी पड़ी पंड़ी तहारे चतुरन पाब ही ठाओं जही पूछाओ सो नाम बतावे नाही दिखावे गाओं डगरिया भूल गई कहते हैं बेद पड़ी पड़ी पंड़ीत हारे बेद पुरान पड़ते पड़ते पंड़ीत लोग हार गये पढ़ाते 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 हार गये इनका तो आदत अपने ठीक नहीं है अपना चाल चलन पंडित लोग अपने मचली भात खा लेते हैं मास भात खा लेते हैं दारू-तारी पीते हैं वीरी शिक्रेट पीते हैं जर्दा की माम खाते हैं जजमान को कैसे सतलोक ले जाएंगे और बैकूंट ले जाएंगे और स्वर्ग में ले जाएंगे बंधुओं ये जूट है स्वर्ग की कल्पना जूट है बैकूंट की कल्पना जूट है सतलोक की कल्पना जूट है सदुरु कवीर कहते नर्तु पार उतर कहां जहीं हो अरे जाना कहां चाहते हो नर्तु पार उतर कहां जहीं हो आगे पंथी पंथ ना कोई कूछ मकान न पई हो है कहें कवीर सुनो भाई साधो जहां के पाद तहां ही ठाहरी जाना कहां चाहते हो कहां स्वारग है कहां सतलोक है कहां बयकुंध है जहां जाना चाहते हो बेद पर ही पर ही पंडित हारे चतुर न पाव ही ठाओं ये चलाक हैं ये ठक हैं ये पैसा केवल ठकना चाहते हैं इनको तो अपना ठाओं मिलवे नहीं करेगा जगत्र को कैसे ही भेज देंगे आंत में साहब कबीर काते हैं यही पूछा उसो नाम बतावे जितने लोगों से मैंने पूछा वो सारे लोग नाम की चर्चा करते हैं नाम दान ले लो नाम दान ले लो तुम्हारी मुक्ती हो जाएगी तुम्हारे जीवन में सुकसानती हो जाएगी यह गाउं क्या है बजार है बोरसी मान लीजिए कि हम जानते हैं सीतल दास या सीतल साहिब हमको पता है या सीता बहंजी आयोजक है उनका नाम मैं जान गया लेकिन हमको पता है दूर्ग अन्न हमको पता है बोरसी तो हम सीता वहन जी कहां आ जाएंगे क्या नाम से केवल विहार से आ जाएंगे मिल जाएगी तो नाम के पीछे गाओं होना अनिवार्ज है तो नाम की चर्चा तो सब गुरू लोगों ने किया अब गाओं की चर्चा किस ने किया है अब बिना गाओं का नाम बाल आदमी मिलेगा नहीं चुक्छे उस नाम का बहुत लोग होगा तो कैसे हम उस आदमी से मिल सकेंगे साहब कबीर कहते हैं जहीं पूछो सो नाम बतावे नाहीं दिखावे गाओं नाम की चर्चा सब लोग करते हैं हर पंथ में नाम दान दिया जा रहा है यही है मुक्ती का मंत्र बहुत जगों में कबीर पंथ में भी नाम दान दिया जा रहा है यही है मुक्ती का मंत्र नाम है क्या साहब कबीर कहते हैं पांच तत्त का पूतरा युक्ती रचा में कीव अब मैं तो ही पूछो पंदिता सब्द बरा की जीब कौन बरा होगा सब्द बरा है की जीब बरा है तो सब्द से भीजक में साहब कबीर कहते है सब्द हमारा सब्द हमारा तू सब्द का सब्द हमारा कहने का मतलब सब्द आया कहां से सब्द की उत्पत्ति कहां से है? सारे सब्द, जितना कोर्स का किताब है, एलेमेंटरी, मैथेमेटिस, जुमेटरी, हिस्ट्री, जोगराफी, एकॉनोमिस, सिविक्स, फिजिक्स, कमेस्ट्री, हिंदी, संस्क्रीट, या बेद, पुरान, उपनीशद, असमिर्ति, रमायन, महभारत, गीता, सुकसागर, पुरान, पुरान, बाईविल, ये सारे, किसने लिखा? मानव ने लिखा, किसकी बात लिखी गई? तो मानव की आत्मा की बात लिखी गई. साहब कबीर कहते है सब्द हमारा गुलाम है सब्द हमारा और तू सब्द का और ये दुनिया वाला सब्द का गुलाम बन गया सब्द हमारा तू सब्द का इसकी चर्चा मैं कल करूंगा विश्तारूप से सब्द की चर्चा ये सारे लोग सब्द जाप करने में भीरे हुए है जहीं पूछाओ सो नाम बतावे नाहीं दिखावे गाओ डगरिया भूल गई अंत में सद्गुरू कबीर कहते हैं भर्म के पंथ परा जग सारा कुसल कतव नहीं पाओ नहीं कहें कबीर सुनो भाई सादो भर्म के पंथ परा जग सारा कुसल कतव नहीं पाओ कहें कबीर सुनो भाई सादो छोड भरम घर आओ डगरिया भूल केवल भर्म को छोड़ना है और अपने घर वापस आना है कोई हरानी नहीं, कोई खर्च नहीं छोड भर्म घर आओ, जिस घर से गए हो उस घर आना चाहते हो तो केवल भर्म को छोड़ दो और अपने घर वापस आजाओ कहने का मतलब अगर ज्ञान मार्ग से आप चलते हैं तो अंतिम परिनाम इसका भी परिनाम आपको भोगना पड़ेगा इसे भी मुक्ति नहीं होगा ज्ञान मार्ग का अंतिम परिनाम होगा इस्तरी होगी फूल और पुरुस होगा फ़ल तब तो आपको मा के गरह में जाना परेगा नौ महिना के लिए यही अंतिम परिनाम मानव जोनी फ calculating आपको मिल जाएगा मुक्ति नहीं होगा कल्यान नहीं होगा इस तरी फूल होगी किसी पेर में पहले फूल लगता है तब फल वो फूल होगी अब वहोई से हम लोग निकले हैं उसी फल से फल निकला है इस तरी फूल होगी और पुरुस फल होगा लेकिन नौ महिना के गरब में जाके उल्टा टंगाना होगा पैर उपर, मुह काननाक नीचे, कोई हवा ब्यार वहां मिलेगा नहीं, यह जंड सहना होगा, फर्क है कि मनुश्व का जोनी पूर दिवारा करें। ग्यान मार्ग पांचमा है आत्म ग्यान मार्ग आत्म ग्यान मार्ग से आपका आना जाना बंग बता है इसके भी साथ साखा है सत्थ, दया, भैर्ग, सील, विचार, ग्यान, बैराग साथ साखा है आत्म ग्यान के आत्म ग्यान का मतलब है कि मांस तो आप नहीं खाते हैं मचली तो नहीं खाते हैं चोरी दलाली तो नहीं करते हैं लेकिन पत्नी को गाली देते हैं पत्नी को मारते हैं सार भाईशा खेत में जाए उसको भाला मारते हैं कुट्टा को मार देते हैं साप को मार देते हैं बीना काम के यह आत्म ग्यान है आपके पास, सबसे बड़ा है आत्म ग्यान, अगर आपके पास नहीं है, तो कल्यान होना मुस्किल है, आपने जो गाली दिया पत्नी के, तो आप कोई अंदाज है कि आपके पत्नी में रहने वाला कौन है, और आप में रहने वाला कौन है, आपके गाई मे रहने वाला कौन है और आप में रहने वाला कौन है कुत्ता में रहने वाला कौन है और आप में रहने वाला कौन है आपके मम्मी में रहने वाला कौन है और आप में रहने वाला कौन है ये ग्यान जब तक मनुस को नहीं होगा जब भगवान राम बाली को मारे थे तो बाली की पतनी थी तारा तारा अपने दुलहा को गोद में लेके बिलाब कर रही थी रो रही थी तो भगवान राम ने तारा से पूछा तारा बिकल देखिर घुराया दिनी ग्यान हर लिनी माया भगवान राम ने तारा से पूछा तारा तु क्यों रो रही है तो तारा कहती है प्रभू मैं पती के बियोग में रो रही हूँ तो भगवान राम ने पूछा छित जल फावक गगन समीरा पंच रचित यहो अधम सरीरा प्रगट सोतन आगे सोया जीवनीत तुम काहे के रोया तारा जो पंच तत उसे बना हुआ तत तो चारे माने गए हैं लेकिन आकास को लोग मान लेते हैं जिस पंच तत उसे बना हुआ सरीर जिस सरीर से तुम्हारा बिवा हुआ जो पंच तत उसे बना हुआ सरीर था जिस सरीर से तुम्हारा बिवा हुआ जो सरीर तुम्हारा दुलहा था जिस सरीर से तुमने सुख लिया वो सरीर वो दुलहा आज भी तेरे गोद में परा है तुम रोती हो कुँआ दुलहा तो तुम्हारे गोद में है तो तारा कहती है प्रभू दुलहा मेरे गोद में है लेकिन एक सब्द बोलता लोगी तो भगवान राम ने कहा तारा ये बोलबा नीत है अजर है अमर है अखंड है अभेद है अगम है अगोचर है अजाती है अजन्मा है और अनामी है ये बोलने वाला तेरा दुलहा नहीं था ये बोलने वाला ने किसी का दुलहा है ने किसी की दुलहान है ने किसी का दादा है ने किसी का पोता है ने किसी का नाना है ने किसी की नानी है ने किसी का मौसा है ने किसी की मौसी है ने किसी का भाईया है ने किसी की भावी है भाईय होता है दे और भावी होती है दे मर्द वला दे होता है भाईया औरत वाली दे होती है भावी मर्द वला दे होता है पती औरत वाली दे होती है पतनी मर्द वला दे होता है दादा औरत वाली दे होती है दादी अब बोलने वाला तो जो दादा में वही दादी में जो नाना में नानी में, जो पती में, वही पतनी में, जो गाय में, वही भैस में, और जो कुता में, वही ग्याद में, ये है आत्म ज्यान, साहिब का दूर, ये आत्म ज्यान, मानव को जिस दिन हो गया, ये हर घट में रहने वाला, वही परमात्मा की सत्ता है, हर घट में रहने वाला वही परमात्मा की सत्ता है किसको मारना चाहते हैं किसको गाली देना चाहते हैं किसको ठक देना चाहते हैं किससे दलाली खाना चाहते हैं किससे भूच लेना चाहते हैं सब घट में तो आप ही रहा रहे हैं यह ज्यान जिस दिन मनुस को हो गया यह धर्थी स्वर्ग बनेगी स्वर्ग जाने की जरूरी नहीं पड़ेगी स्वर्ग है कहां यह धर्थी स्वर्ग हो जाएगा उस दिन जिस दिन मनुस को साहर कबीर ने कहा अरे आतम ज्यान बिना सब सूना सारा ग्यान विवेक सुना है सारा पूजा तेवार सुना है सारा तीरत बर्त सुना है आत्म ग्यान के आत्म ग्यान बिना सब सुना क्या मथुरा क्या का सीरे जैसे मिरगाना भी कस तूरी बन बन फिरत उदासी रे मोहे सुनी सुनी आब तहासी पानी में मीन पियासी रे मोहे सुनी सुनी आब तहासी एक आत्म ग्यान के बिना इधरती चल रही है धरती की दुर्गती हो रही है कहीं आनाचार, कदाचार, बेबीचार, बलतकार, भरस्टाचार, नरसंगार एक आत्म ग्यान के बिना जहां आत्म ग्यान नहीं है सारे पत्थल पानी का पूजा करते करते उस ब्यक्ती को आंत में नरक गामी बन जाना एक आत्म ग्यान के भाब में अगर आत्म ग्यान है तो आप समझेंगे मेरे पिता में वही सत्ता है जो मुझ में है मेरी मा में वही सत्ता है जो मुझ में है मेरी पतनी में वही सत्ता है जो मुझ में है मेरे बेटा बेटी में वही सत्ता है जो मुझी है अचार स्री धर्म सरूप साहब कहा करते थे सबगत प्रान हमारों चोट काही पर दारो किस पर चोट पहुंचाना चाहते हो किसको दुख देना चाहते हो किसको ठक लेना चाहते हो किसका बैमानी कर लेना चाहते हो किसको गाली देना चाहते हो हर गट में तो वही बैठा ये है आत्म का जब तक आत्म ग्यान नहीं होगा तब तक मनुस का कल्यान होना असंभव है एक दृस्टान दे के अपने बानी को बिराम लूँगा बंदूँ एक पादरी जी थे पादरी जी नित परती दिन गिर्जा घर पर जाकर परवचन दिया करते थे ए दुनिया के लोग भगवान पर विश्वास करो भगवान पर विश्वास करो और पुन करम करो तुम्हारी मुक्ती हो जाएगी तुम्हारे जीवन में सुपसांती आ जाएगी परवचन चलता रहा दो चार छो महिना के बाद एक पार्खी संत पहुँच गए पादरी जी के निकट कहा पादरी जी छो महिना से आपका मैं परवचन सून रहा हूँ आप नित्परती दिन इस बात को दुराते हैं कि भगवान पर विश्वास करो और पुन करम करो तुम्हारी मुक्ती हो जाएगी आज मैं यही दोनों बात का जवाब आप से लेने आया हूँ कहा बोलो तो जो भगवान पर विश्वास करे रात दिन भगवान का पूजा करे अर्चना करे ध्यान करे कथा किर्टन करे और वो करम बनिया न करे उसकी क्या गती होगी अज जो कुछ न करे जो कुछ न करे भगवान के लिए कोई पूजा अरचना न करे, कोई ध्यान भगवान का न करे, कोई कथा किर्तन न करे, कोई नाम का जाप न करे, अकेवल करम बनिया करे। उसकी क्या गती होगी? पादरी काई तो मैं नहीं जानता हूँ। कारे तो तू ही रोज परवचन करते हो, आपने बोले हुए बात का जवाब नहीं जानते हो तो कल से तुम्हारा परवचन क्यों होगा कबरदार परवचन बंद रखो पादरी जी को तो बड़ा कस्ट हो गया दूख हुआ उस सादू से कहा सादू जी दो दिन का छुट्टी हमको दीजिये आप और बूज बिचार के आपको हम जवाब देए सादू जी ने कहा दो दिन नहीं मैं आपको पांच दिन का छुट्टी दिया जाए और बूज बिचार के जवाब दीए पादरी जी अपने घर गए और नित परती दिन साम में भोजन करके बिचावन पर जाते थे और वो चिंतन करते थे जवाब के लिए जवाब आया नहीं 11-12 बज गया रात निद्रा आई और पादरी जी सो गया चार रात ऐसे सोने में बीट गया कोई जवाब नहीं आया आज अंतिम पचमा रात है आज पादरी जी गहरी चिंतन में परे है कल वो कविर्पंथी साधू हमसे जवाब मांगेगा जवाब कुछ आया नहीं आज बिलकुल गहरी चिंतन में चिंतन करते करते अरहाई तीन बज गया भोर कोई जवाब नहीं आ निद्रा आई और पादरी जी सो गए सो गए सपना देखने लगे अर्द निद्रा में गए और सपना देखने लगे मैंने पहले कह दिया सपना की बात साच नहीं होती यह द्रिस्टांत है इसको आप लोग सिध्धांत नहीं समझें हमारा सिध्धांत जूट बोलना नहीं है हमारा सिध्धांत किसी को बलगलाना हमारा सिध्धांत चमतकारी बात बोलना हमारा सिध्धांत किसी को सराप देना हमारा सिध्यांत किसी को बर्दान देना यह हमारा कभीर का सिध्यांत नहीं यह दिरिस्टांत है दिरिस्टांत कुछ गरबर भी हो सकता है लेकिन सिध्यांत कभी गरबर नहीं होगा सपना में पादरी जी की मिर्तू हो गई अज़ा मिर्तु हुई तो जमराज आया जमराज कहा पादरी जी अब आप तयार हो जाए चलने के लिए आपकी बारी आ गई पादरी जी ने जमराज से पूछा हमको कहां ले चलिएगा तो जमराज कहा आपको मैं स्वर्ग ले चलूँगा पादरी जी के मन में तो खुसियाली आई ता ठीक है अब पादरी जी ने कहा एक बात आप से और जानना है ता जल्दी पूछिये कहा स्वर्ग की विशेस्ता कुछ हमको बता दीजिए जमराज ने कहा पादरी जी स्वर्ग में कभी रातरी नहीं होती है 24 घंटा दीन प्रकास एकदम स्वर्ग के लोग बात रोटी साग सबजी नहीं खाते हैं पेरा रसगुला काजू किसमिस मुनक्का स्वर्ग के लोग जोपुरी मरईया स्वर्ग में कहीं सेवरी मीरा अनसुया का भजन होता है स्वर्ग में कहीं बुध महावीर कभीर का परवचन होता है स्वर्ग में कहीं सुन्दर सुन्दर फूल के बगीचे मिलेंगे स्वर्ग में कहीं कहीं सुंदर-सुंदर, फल के लाल पीले फल मिलेंगे, ये विशेष्टा है स्वर्ग की, पादरी का मन तो गदगद हो गया, कहा चलिए अब, अब जम राज पादरी जा रहे हैं स्वर्ग में, जब स्वर्ग के निकट पहुँचते हैं, तो रातंदेर, र का घर है चारो तरफ लोग साग रोटी अलुवा सुथनी जनेरा मरुआ जुआर बाजरा के रोटी लेके जख मार रहे हैं कहीं सिवरी मीरान सुया का भजन नहीं है कहीं बुध महवीर कभीर का परवचन नहीं है कहीं सुन्दर फूल के बगीचे नहीं है कहीं सुन्दर फल के बगीचे नहीं है पादरी ने कहा जमराज से कितना जूट बोलते हो आप कहा स्वर्ग ले चलेंगे यही आपका स्वर्ग है कहा यह काम कीजिए आपका स्वर्ग तो मैं देख लिया अब जराहसाम को नरक तो दिखाईए नरक किधर है जमराज ने कहा नरक देखोगे क्या कहा जी चलो नरक में गए तो नरक में जाते से देख रहे हैं बिल्कुल प्रकास है दीन है और चारो तरफ गस विस महल का एर कंडिशन मकान चलत रहा है चारो तरफ लोग पेरारस गुला काजू किसमें स्खा रहे हैं कहीं पुद्ध महाबीर कबीर का परवचन चल लहा है कहीं सुन्दर सुन्दर फूल के बगीचे हैं कहीं सुन्दर सुन्दर फल के बगीचे हैं पादरी ने कहा जमराज से कितना जूट बोलते हो आप जिसको आपने स्वर्ग कहा था वो नरक से बत्तर है अज इसको आपने नरक कहा उस्वर्ग से बढ़ कर है ऐसा क्यों तो जमराज ने जवाब दिया ए पादरी जी आपके जैसे लोग जो जीवन भर भगवान पर विश्वास किया रात दिन भगवान का पूजा किया करम एक भी बनिया नहीं किया वे सारे लोग आकर इस्वर्ग क नरक बलाते हैं आज तो वही हाल है मंदिर जाने वाले को देखिये तो मंस खाते हैं मचली खाते हैं मिलावट बाजी करते हैं जूट बोलते हैं डंटी मारते हैं भूस खाते हैं यही तो चला है असारा पाप कटाने के लिए मंदिर चले जाते हैं का ये सारे लोग आकर इस्वार को नरक बनाया है और भुद्ध के जैसे लोग, कबीर के जैसे लोग, लाउतजे के जैसे लोग, प्लेटो के जैसे लोग, सुकरात के जैसे लोग रजनीश के जैसे लोग जो अपने कर्म का भरोसा किया भगवान का भरोसा छोड़ के किवल अपना कर्म बनिया किया वे सारे लोग आकर इस नरग को स्वर्ग बनाते रखा है राम बुलाबा भेजिया दिया कवीरा रोए अजोशुक साधू संग में सो बैकुंठ न होए जिस दिन कर्म आदमी का ठीक हो जाए स्वर्ग जाने की जरूरी नहीं पड़ेगी स्वर्ग उतर के आपके निकट आएगा ये भगबान बादी लोग कर रहे हैं पांचो कांड की धोरी धोरी सी चर्चा कर्म कांड उपासना कांड जोग कांड ग्यान कांड और आत्म ग्यान कांड आत्म ग्यान सब से उधारक है कल्यान दाता है इसलिए हम लोग आत्म ग्यान में आवें एक एक जीव से सिनेह रखे एक एक जीव से प्रेम करें एक एक जीव पर दया करें अपना कल्यान करें और सुन्दर सब समाज का निर्मान करें इन्हीं चंद सब्दों के साथ अपने बानी में देता हूं भी राम